झमाझम होगी बारिश। जी मैं आसमान से बरसने वाले पानी की बात नहीं कर रहा, मैं बातें कर रहा हूं पैसों की बारिश की। अब यह सुनते ही आप सोच रहे होंगे कि किस पर होने वाली है पैसों की बारिश, तो आपको बता दूं कि BCCI पर होने वाली है पैसों की बारिश। पहले से ही सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ड के रूप में जाने जाने वाला BCCI अब और अमीर हो जाएगा, क्योंकि उस पर icc और पैसे बरसाने वाला है। क्यों बरसाने वाला है और BCCI को अब कितना पैसा मिलेगा यह बताऊंगा आज, लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज 22SCOPE और मैं हूं राकेश रंजन। BCCI जो है वो icc के आय में से, मतलब उसके इनकम में से एक बड़ा हिस्सा लेने की तैयारी में है और जो icc ने नया डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल बनाया है अगले साइकिल के लिए, जो कि अगले साल से शुरू होगा, उसमें जो BCCI का हिस्सा होगा वो होगा 38.5%, मतलब कि साढ़े अड़तीस प्रतिशत हिस्सा icc अपनी कमाई का भारत को देगा। तो कितनी कमाई हो सकती है BCCI की, अब वो भी आप जानना चाहते हैं तो आपको बता दूं कि भारत को प्रतिवर्ष जो है 230 मिलियन डॉलर जो है वो icc की तरफ से मिलेगा, बल्कि 230 मिलियन डॉलर से थोड़ा ज्यादा ही आप कह लीजिए। तो, तो इतना पैसा प्रतिवर्ष जो है वो भारत जो BCCI है उसको icc देगा। अब ये कितना ज्यादा है तो सबसे बता दूं कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा, मतलब BCCI से ज्यादा पैसा किसी और क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को नहीं मिलने वाला है। अब आप ये जानना चाह रहे होंगे कि पाकिस्तान से कितना ज्यादा, तो आपको बता दूं पाकिस्तान से बहुत ज्यादा नहीं, बस 200 मिलियन डॉलर ज्यादा, मतलब कि पाकिस्तान को मिलेंगे 30 मिलियन डॉलर प्रतिवर्ष और भारत को मिलेगा 230 मिलियन डॉलर प्रतिवर्ष। मतलब कि पाकिस्तान जितनी कमाई करेगा भारत ऑलमोस्ट उससे 8 गुनी ज्यादा कमाई करने जा रहा है। तो जो आप कहते थे ना कि जो कमाई का फर्क है और BCCI जो है सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ड होता जा रहा है, तो इसके पीछे ये वजह है कि icc का बड़ा शेयर उसे मिल रहा है। क्यों मिल रहा है ये भी बताऊंगा, लेकिन अब उससे पहले अब एक और विषय पर इसी विषय में बातचीत कर लेता हूं कि देखिए, पहले कहा जाता था कि जो, अ, icc है उसमें 3 देशों को बिग थ्री कहा जाता था। उसमें कौन-कौन शामिल था? BCCI, cricketaustralia और ecb, मतलब कि इंग्लैंड का क्रिकेट बोर्ड जो है वो शामिल था।
तो अभी जो वर्तमान डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी बनाया जा रहा है, जो कि प्रपोज्ड है, उसके अनुसार जो है दूसरे नंबर पर ecb रहेगा, मतलब कि इंग्लैंड का जो क्रिकेट बोर्ड है वो रहेगा। और ecb की जो वार्षिक कमाई होगी एनुअल, वो बता दूं कि इकतालीस दशमलव तीन तीन मिलियन डॉलर जो है वो ecb को मिलेगा। तीसरे स्थान पर cricketaustralia रहेगा, जिसे कि सैंतीस दशमलव पांच तीन मिलियन डॉलर जो है वो icc अपने डिस्ट्रीब्यूशन में से देगा, जो बांटेगा उसे अपनी कमाई में से हिस्सा, तो वो ऑस्ट्रेलिया को सैंतीस दशमलव पांच तीन, thirty seven point five three million dollar जो है वो cricketaustralia को मिलेगा। पाकिस्तान इस लिस्ट में चौथी पोजीशन पर है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि उसे तीस मिलियन डॉलर जो है वो एनुअली मिलेगा। तो ये स्थिति है। अगर आप देखें, अगर आप जो दूसरे नंबर पर इंग्लैंड की टीम है, अगर उसे इकतालीस दशमलव तीन तीन मिलियन डॉलर मिल रहा है, तो आप समझिए कि भारत को उससे ऑलमोस्ट छह गुने के आसपास जो है आप सोच सकते हैं, उससे छह गुना से थोड़ा कम है, लेकिन उतनी कमाई जो है, अ, BCCI जो है वो करने जा रहा है। तो ये मोटी कमाई है। और आपको ये भी बता दूं कि इसकी वजह क्या है। तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि जो icc की जो कमाई होगी उसमें इंडियन मार्केट का जो हिस्सा है वो बहुत बड़ा है, और ये सबसे महत्व रखता है कि जहां से आप कमाई सबसे ज्यादा कर रहे हैं तो आपको जो रिटर्न है उस देश को, उस बोर्ड को देना ही पड़ेगा। तो चूंकि इंडियन मार्केट का दबदबा है icc के किसी भी इवेंट्स में, तो इसलिए कमाई भी सबसे ज्यादा BCCI को ही होने जा रहा है। अगर हम इस विषय पर और गौर करें तो अगर हम देखने जाएं तो icc अगले चार साल में, जो कि अगले साल से शुरू हो रहा है, जो उसका अगला साइकिल, उसमें 3.2 बिलियन डॉलर की जो है वो कमाई करने जा रहा है सिर्फ मीडिया राइट से। तो मीडिया राइट से उसकी कमाई इतनी होने जा रही है। और अगर हम बताएं कि इसमें जो BCCI का हिस्सा होगा वो होगा 924 मिलियन डॉलर। मतलब कि अगर icc की कमाई थोड़ी और बढ़ गई ना तो भारत की कमाई बिलियन डॉलर में चली जाएगी। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं, भारत मतलब यहां मैं BCCI की बात कर रहा हूं, तो BCCI की कमाई जो है वो बिलियन डॉलर में चली जाएगी। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो पहले एक बिग थ्री होता था वो अब अकेले BCCI की तरफ जो है वो सिमट रहा है। क्योंकि आप दूसरे स्थान पर ecb और तीसरे स्थान पर cricketaustralia और भारत की कमाई का जो फर्क देखें, जो ये icc ने डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल बनाया है, तो वो बहुत बड़ा फासला है। हालांकि देखिए, ये पूरी तरह से इंप्लीमेंट तब होगा जब इसका अभी जो संबंधित क्रिकेट बोर्ड्स हैं उनका फीडबैक आना बाकी है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं कि इससे पहले cricketaustralia एक बार कह चुका है कि बड़ा शेयर जो है भारत डिजर्व करता है, क्योंकि भारत से ही सबसे ज्यादा पैसा icc को जाता है, कमाई उसकी यहीं से होता है, इंडियन मार्केट से ही होती है। तो इस वजह से भारत की कमाई ज्यादा होनी चाहिए, BCCI की कमाई ज्यादा होनी चाहिए। तो इसीलिए icc bcci को इतना बड़ा हिस्सा देने जा रहा है। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।